आप सभी का मेरे चैनल पर पुन्हा स्वागत करता हूँ, आचा करता हूँ, कि आप सभी सुस्त होंगे, महादेव की क्रिपा आप सभी पर सदाय बने रहे, यह वीडियो तुला यानि की लिब्रा के लिए बहुत महत्यपूर्ण है, क्योंकि वीडियो है, अगस्त दोहजार 24 के मासिक राशीफल के बारे में, कैसा रहेगा अगस्त का महीना तुला के लिए, मेरा जो मासिक राशीफल होता है, वो जीवन की प्रमुख चीजों पर आधारित होता है, जैसे की सामाने विश्लेशन, करियर, विजनस, इंकम, इंवेस्मेंट, लव लाइफ, मैरिड विश्लेश उपाय भी बताया जाते हैं, जिसके करने से महीने की सकरात्मत्ता में वृत्ती होती है, यदि आपकी लगन राशी तुला है, या आपकी चंद राशी तुला है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशीफल को देख सकते हैं, पुनाह समझाने का प्रयास करू मैं विक्टिकत तौर पे हमेशा से कहता हूँ कि लगन राशी से जो सटीकता है वो थोड़ी सी जादा बैठेगी, इनका ब्रयजन तुला है चंद राशी, नहीं पता अगर आपको लगन राशी तो चंद राशी से भी अवश्य देख सकते हैं, वीडियो के अंत में कुछ शुपाई भी पताऊंगा जिसके करने से महिने की सकरात्मक्ता में व्रद्धी अवश्य होगी, तो शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं सामाने विश्लेशन से, लगन भाव को देखेंगे, लगन पर किसी भी ग्रह का डारेक्ट इंपेक्ट नहीं रहेगा, ना तो लावस्थान में रहेंगे, और ये 31 जुलाई को ही आ गए होंगे, तो अगस्त से उनका पूरा प्रभाव लावस्थान से आएगा, ये बहुत अच्छी चीज़ है, लगनेश का लावस्थान में बैठना अपने आप में बहुत शुब होता है, जॉब करते हैं, बिजनस कर करते हैं, आर्थिक तंगी चल रही थी उसको दूर करने के लिए, जॉब बिजनस में लाव के लिए, एच्छाओं के पूर्तिकी, अटके हुए कामों को बनाने के लिए, हर प्रगार से ये समय आपका अच्छा रहेगा, श्रिष्ट रहेगा, लगनेश का लावस्थान में लेकिन बुध यानि की मकरी, वो वकरी हो जाएंगे पांच अगस्त को ही, और बुध जो है वो बारवे घर के भी स्वामी है और लावस्थान के स्वामी है, अब कोई भी गरह जब वकरी होता है तो वो स्ट्रॉंग हो जाता है, अब लाभेश का स्ट्रॉंग होना तो चलत लेकिन वे स्थान का भी स्ट्रॉंग होना दर्शाता है कि 5 तारीक से 22 तारीक के बीच में जब तक बुद्ध की यूती है यहाँ पर शुक्र से कुछ अचानक से खर्चे भी बढ़ सकते हैं और कुछ पेमेंट्स में थुआ सा रुकावटे भी आ सकते हैं यानि कि आपका काम शुक्र पर दो वक्री ग्रहों का प्रभाव है अब यह क्या बताता है यह बहुत प्योरली इंडिकेट कर रहा है ठीक है जब वक्री ग्रहों का प्रभाव है चीजें धीरे से होती है लेकिन दो वक्री ग्रह यानि कि आत्म बंतन का समय बदलाव का समय अपने जीवन में प बुद्ध है जो बुद्धी के कारक है और एक शनी है जो आपके योग कारक है यानि कि अपनी बुद्धी का उपयोग करते हुए आपके जीवन में क्या अनिवार्य है क्या जाधा important है उस पर focus करना आपको शुरू करना होगा बस इसका negative प्रभाव ये रहता है कि जब दो वक तो विदेश से पैसा आएगा लेकिन यही जैसा मैंने कहा वे स्थाने के स्वामी भी है तो खर्चे भी आपके इस पूरे महीने स्पेशली पांस तारीक के बाद से थोड़े से बनने शुरू हो जाएंगे इसके बाद जो गोचर होगा वो सूर्य महराज का होगा वो होगा सॉला तारीक को और वो भी अतिश्रिष्ट गोचर है क्यों क्योंकि सूर्य आपके लिए खुद लाभेश है यानि कि लाबस्थाने के स्वामी है और वो लाबस्थाने में ही गोचर करें यानि कि अपनी ही राशी के और अपनी ही राशी के जब ग्रह अपनी ही राशी में जब आ जाते हैं तो बहुत स्ट्रॉंग हो जाते हैं तो जो बुद्ध का वक्र प्रभावता वो भी थोड़ा कम होगा क्योंकि राशी के स्वामी राशी पती वहीं पर आ गए हैं जैसे हम अपने घर को प्रोटेट करते हैं हम अपने घर में सबसे ज़्यादा अपनी राशी से प्रॉब्लम आ सकती हैं, सरकार से बाधाया आ सकती हैं तो उससे थोड़ा सा बचके रहीएगा भाई बहन के वीच में थोड़ी प्रॉब्लम ds हो सकती हैं दोस्तों से थोड़ी कुष्ट मिल सकते हैं यहाँ पर तीन गरह आपके लावस्थान में हैं यह एक और इंडिक income या extra income earn करने की opportunity भी आपके पास आ सकती है तो अती विशेश ये दिख रहा है महिने केंद में दो गोचर और होंगे एक होगा शुक्र महाराज का शुक्र आपके बारवे घर में आकर विराजमान हो जाएंगे और एक होगा मंगल का जो 26 तारीक को आपके नवम भाब ब्यानेंगे 25 को शुक्र और 26 को मंगल बारवे घर के मंगल शुक्र वैसे तो अच्छा प्रभाव देते हैं मैं कई बार बता चुक हूँ नीच के भी ठीक है कोई बहुत पुरा प्रभाव नहीं हो लेकिन कहीं ना कहीं तो नीच ताएगी और केतू के साथ शुक्र है ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं तो महीने के अंत्यम भाग में खर्चे बढ़ेंगे सेहत पर बहुत ध्यान रटने के वशक्ता है शुक्र भी है बारवे घर में अपने वे भाव में यानि कि शारिरिक कष्ट भी मिल सकते हैं कोई अलरी डिजीज चल रही थी वो तंग करेगी और केतू जो खुद रोग कारक है उनके साथ बैठना है यानि कि पुराना रोग तंग करेगा इंफेक्शन मैं उसको कवर करूँगा हेल्थ वाले सेक्टर में लेकिन महीने के अंतिम भाग में सेहत पर ध्यान दीजेगा और क्योंकि शुक्र अपने आप में विवाही की जीवन रिलेशन्शिप के कारक है और सब्तम से छटे भाव में बैठ रहे हैं तो इसका married life और relationship दोनों पर ही थोड़ा सा महीने के अंत में बुरा प्रभाव पर सकता है तो इस पर आपको बहुत निगरानी रखनी है बहुत नजर रखनी है इम सब चीजों पर ध्यान दीजेगा एक अच्छी अच्छा मंगल का भी गोचर है उसकी बात हमने नहीं करें मंगल आपके भागे स्थान में बैठ जाएंगे धनेश हैं भागे स्थान में अपने आप दिखा रहा है धन बड़ेगा और सब्तमेश हैं भागे स्थान में यानि कि बिजनस में लाब मिलेगा आपके पती या पतनी को भौत इक सुप की प्राप्ती जादा हो सकती है अच्छी चीज है कि महीने केंत में बुद्ध भी मारगी हो जाएंगे डिरेक्ट हो जाएंगे अभी वी वक्री एक चीज मैं बताना बोलगे श्री बुद्ध का पतित प्रभाव तो मैंने बात ही नहीं करी 22 तारीक को एक चीज होगी वो होगा बुद्ध का पतित हो जाना बुद्ध 22 तारीक को आपके दस्वे भाव में फिर से गिर जाएंगे यह पहले बताना चीए था लेकिन मैं भूल गया बुद्ध यहाँ पर बैठे होगे थे आपके और वक्री होगे थे पांच अगस को जैसे मैंने कहा तो पतित होते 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 या पीछे जाते जाते आपके दस्वे घर में गिर जाएंगे इसको ग्रह का पतित होना या फॉलन प्लैनेट कहते हैं यह होगा बाईस अगस को अब यहाँ पर बहुत केरफूल रहना है किन लोगों को जो लोग जॉब करते हैं कारण क्या है कि दस्वे भाव में आ रहे हैं बुद्ध और पतित ग्रह यानि कि फॉलन प्लैनेट कारेक शेत्र में जिस भी भाव में आता है उससे संबंदित unexpected result दे सकता है अब क्योंकि वो आपके नवम भाव के स्वामी है और क्योंकि बारवे घर के स्वामी है यह अच्छा क्या result दे सकता है जो लोग जॉब चेंज करने का विचार कर रहे थे या departmental चेंज का विचार कर रहे थे उनको यहाँ पर महीने केंट में कुछ result मिल सकता है लेकिन जिनकी अच्छी कासी जॉब चल रही थी और अगर दशा अंतरशा थोड़ी अच्छी नहीं चल रही तो इस ताइम उनके जॉब में problems आ सकती है अगर company में layoffs वगरा बहुत चल रहे है तो इवन जॉब जाने तक की नौबत आ सकती है तो आपको 22 अगस्त के बाद से अपने कारक शेत्र में बहुत जादा careful रहना है अब यह अच्छा है कि बुद्ध यहाँ पर करीवन एक हफते के लिए यानिकि 29 तारिक तक की वक्री रहेंगे पतित तो रहेंगे उसके बाद भी लेकिन मारगी हो जाएंगे यानिकि सीधा चलना शुरू हो जाएंगे अब जैसे 5 अगस को उल्टा चलना शुरू होए और 22 तरक तक आते आते पीछे गिर गए अब 29 तारिक से वो सीधा चलना शुरू हो जाएंगे तो जो बहीने का 22 सारिक से मानके अंतिम समय तक का जो कालक अंड है इसमें आपको अपने कारक शेतर में बहुत केरफूल रहना है विशेश प्रेडिक्शन ये बहीना जैसे मैंने कहा अपने आप पर रिफ्लेक्ट करने का मौका मलेगा आत्मन्थन का बहुत अच्छा महीन है थुदा सा रिलैक्स रहिएगा अपने आपको ब्रेक दीचेगा mentally, physically दोनों के लिए ही ये वशक है understanding बढ़ेगी कई चीजों को लेकर ऐसा लग रहा है कि आप कुछ सामाजिक कारे करना चारे है कुछ charitable कारे करना चारे है बहुत लंबे टाइम से लेकिन कर नहीं पा रहे है बस सोचे जा रहे है तो कुछ भी ऐसा करने का आपके मन में था तो अवश्य उस चीज को कीजेगा उससे एक आत्मिक तोर पर मानसिक तोर पर emotional level पर आपको एक खुशिया मिलती है अपने दिल में जो आपका आ रहे है कोई इच्छा है आपकी कोई होबी है आपकी कोई इच्छा नहीं पूरी हो पा रही आपका मन जो है वो चीजे इस महीने अवश्य पूर्ण करने की कोशिश कीजेगा किसी पर भी गलती से भी judgmental comments मत पास कीजेगा धन अचानक से कई बार आएगा जैसे मैंने कहा उसका सदुपयोग कीजेगा अपने entertainment के लिए अपने emotional happiness के लिए उसको यूज कीजेगा गे महीना इस प्रकार का है कि जहां पर आपको बहुत कुछ नया स्टार्ट करने के ideas आएंगे फिर भी क्योंकि वक्तरी ग्रहों का बहुत प्रभाव है maybe वो implement ना हो पाए लेकिन ideas बहुत आपको आएंगे और इसके साथ ही मैं कहुँगा कि अपने जीवन का सौंदर ये करन कीजिए उसको मैं physical level पर नहीं कहुँगा अपने विचारों को थोड़ा सा सुंदर करने का सुंदर बनाने का ये महीना बहुत अच्छा है कुछ negative चीजे जिन से बचना है जीवन को बहुत complex नहीं करना सरलतम चीजों से अपने जीवन को संपन कीजिए over excitement नहीं करनी किसी के पती over friendly नहीं रहना क्योंकि अगर आप किसी के पती over friendly रहे भले आपके भाव अच्छे हो लेकिन वहाँ से इस चीज़ को गलत समझा जाएगा कभी भी arguments होने वाली हो तो अपने आपको दूर रखिएगा क्योंकि इस महीने बहुत संभावना है कि कुछ लोग आपको जानबूचकरतं करेंगे और उसमें होगा क्या कि जैसे मैंने कहा यह आत्ममंथन का समय है आपका फिर ध्यान हट जाएगा वहाँ से जब हमारी लड़ाई होती है किसी से बहस होती है तो वो चीज हमारे मनमस्तिश को पर बहुत टाइम तक असर करती है फिर उससे हमारी creativity, productivity हर चीज़ पर असर पड़ता है इस्पेशलि तुला वाले पर जो थोड़े से harmonious nature वाले होते हैं चाहिए होता है कि सब इन से खुश रहें सब कुछ बहुत संपन्न रहे तो यहाँ पर किसी के provoke करने पर आपको provoke नहीं हो ओर ल देखा जाए महीना बुरा नहीं है लेकिन जो भी मैंने कुछ negative चीज़े कही है ध्यान दीजेगा करियर के तरफ जो लोग जॉब करते हैं ठीक ठाक महीना है बुद्ध क्योंकि वक्री होकर पतित होकर आपके दस्वे भाव में ही आ जाएंगे महीने केंत में तो थोड़ा केरफुल रहने की अवशकता है पहले तो 16 तारीक तक सूर्य आपके दस्वे भाव में रहेंगे जो अच्छा है दिगवली हैं लाबस्थाने के स्वामी है संभावना बन जाती है कि प्रमोशन आदी के योग आपके बन सकते हैं अगर इस टाइम पे आप रिजल चलता है आपका तो 16 तारीक से पहले अगर उससे पहले ये सारी प्रक्रिया स्टार्ट हो जाती है तो आपके प्रमोशन के योग बहुत स्ट्रॉंग बन रहे हैं दस्वे भाव से ग्यारवे में यानि की अश्टम में मंगल है जो धन स्थाने के स्वामी है तो यहाँ पर धन बनने की जो चांसेस है कारक्षेत्र में वो भी बढ़ सकते हैं हो सकता है कोई आपको एक्स्ट्रा काम मिल जाए कोई एक्स्ट्रा काम मिल जाए जिस पर अच्छा incentive है आजकल कहीं companies में होता है कि performance based incentives मिलते हैं तो यहाँ पर आपको आते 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 बाइस तारीक को यहां पर गिर जाएंगे दस्वे भाव में और दस्वा भाव क्या है करियर का भाव tब Omaha यहाँ पर आ चुकी होंगे तो अके ले अ बुद्ध रहें महीने के जो अन्तिम ददीन है यहाँ पर बहूत केरफुल रना पतित ग्रह है, fallen planet, unexplained result देते हैं कभी-कभी, तो अचानक से job में problems, बाधाएं आ सकती है, जैसा मैंने शुरू में कहा था सामान विश्रेशन में कि अच्छा उनके लिए हो सकता है, जो job change का विचार कर रहे थे, क्योंकि पतित ग्रह कभी-कभी वापस आता है, उस कारे को पूर्ण करने के लिए जो नहीं पहले result जिनका मिल पाया, तो job change का प्रयास कर रहे थे, transfers का प्रयास कर रहे थे, उनके लिए अच्छा रहे रहे लेकिन, जिनकी तशान तशा थोड़ी खराब चल रही है, उनको महीने के अंतिम भाग में बहुत केरफुल रहने के अवशकता है, गलतियां हो सकती है, silly mistakes से लेकर लेकर बड़ी mistakes तक हो सकती है, और अगर आपकी office में layoffs चल रहे हैं, बहुत careful रहेगा, क्योंकि महीने का अंतिम भाग उसके लिए, बलकि उन लोगों के लिए बहुत अच्छा, बहुत श्रेष्ट नहीं दिख रहा, तो थोड़ा सा careful रहने के अवशकता अवश्या आपको है, 26 थारीक को मंगल भी आपके नवम भाब में आ जाएंगे, जो बताता है कि महीने के अंत में, आपके अपने बॉसेस से भी जगड़े हो सकते हैं, तो ये महीना शुरुवात भले ही अच्छी लेकर आ रहा हो, लेकिन अंत थोड़ा सा sensitive है, vicious predictions, थोड़ा सा नियमित तरीके से काम किजेगा, पैसे बढ़ने की संभावना पूरी है, लेकिन शड्यंत्र हो सकता है आपके खिलाव, बलकि एक विक्ति नहीं, मिलकर कुछ लोग आपके खिलाव कुछ करने की शाजिश रख सकते हैं, especially अगर आप बड़ी पोस्ट पे हैं तो, mentally काफी exhausted रहेंगे इस महीने, तो अपने आपको mentally relaxed रखिएगा, अपने colleagues पर ज़्यादा भरोसा नहीं करना, और सबसे important चीज है कि एक flow रखना है अपने कारेक्शित्य में, कि बुद्ध यहाँ पर आएंगे तो गलतिया होने की संभावना भी बढ़ जाती है, और ओगलतिया तभी होंगी जब आपने कारें को डिले करना शुरू कर दिया, क्योंकि कारें डिले कर देंगे फिर एक catching up game खेलेंगे, और उसके बाद फिर गलतिया होना शुरू हो जाएगी, पुर्णा कहूंगा धर बढ़ने की संभावना है, प्रमोशन की संभावना भी है, लेकिन वो सब महीने के मध्य भाग तक है या 20 तरी तक मान के चलिए, उसके बाद का जो time है वो थोड़ा सा sensitive है, हर चीज को अपने control में रखिएगा, अपने skills पर भरोसा रखिएगा, अपने ओपर भरोसा रखिएगा, और थोड़ा सा आपको ध्यान ये भी देना है, कि आपको अपने जो आपका एक administration है, आपका जो organizing skills है अपने कारक्षित्र में, उस पर बहुत ध्यान देना पड़े हैं, किस प्रकार से आप चीजों को manage करते हैं, वो decide करेगा इस महिने कि आप किस प्रकार से वो sensitive time जो होगा, उससे निकल करा पाएंगे, तो बहुत बुरा महिना तो नहीं कहूंगा, और सब्तमेश यानि कि मंगल भी अश्टम में रहेंगे, जो changes दिखाता है, तो अगर आप अपने business में कुछ बड़े changes लाना चाहते थे, तो उसके लिए महिना अच्छा है, मंगल गुरू के साथ होंगे, जो सब्तम से बारवे के स्वामी है, और सब्तम से नवम के स्वामी है, तरिकोन के स्वामी, ये बता रहा है कि आपको हो सकता है, इस महिने अपने business के लिए यात्राय करनी पड़े, और अगर आप अपने business में, कुछ structural changes लाना चाहते थे, कुछ machinery के changes लाना चाहते थे, और अगर disinvestment भी करना चाहते थे, for example, आपका कोई business है, नहीं चल रहा था, बहुत time से आप सोच रहे थे, कि इस business को बेज कर, या कुछ part बेज कर उसका, आप disinvestment द्वारा आगे बढ़ सके, तो उसके लिए भी महिना अच्छा है, इवन funding अगर आप प्राप्ति करना चाहते थे, उन सब चीजों के लिए भी महिना अच्छा ही देख रहा है, मंगल जो है, वो सब्तमेश भी है, और आपके धनस्थाने के स्वामे भी है, और वो अश्टम में रहेंगे, यानि कि कभी-कभी अचानक से धनप्राप्ति का आपका योग बनेगा, लेकिन गुरू सब्तम से बारवे के स्वामे भी हैं, यानि कि बिजनस में खर्चे on the higher side हमेशा इस महिने रहेंगे, सब्तम से पंचम में शुक्र और बुद्ध हैं, ये एक चीज़ अनफर्म कर रहा है कि भले ही बुद्ध वक्री हो जाएं, इस महिने बिजनस में आपको आइडियास बहुत अच्छे आएंगे, और उन आइडियास के दम पर बिजनस को एक अलग लेवल पर लेकर जा सकते हैं, वक्री शनी की दिश्टी बनी रहेगी पूरे ही महीने, बलकि अभी तो और भी कुछ महीने बचे हुए हैं, तो ये जैसा मैंने कहा है, ये वैसे भी समय है, ये महीना आपका आत्ममंतन का है, तो बिजनस में भी वो इंप्लाइ होगा, यानि कि कुछ भी आप बहुत टाइंग से चेंजिस लाने का प्रयास कर रहे थे, वो चेंजिस आप इस महीने ला पाएंगे, विशेश प्रेडिक्शन कई नए मौके आपके सामने आएंगे, फ्यूचर को लेकर कुछ अच्छा काम करने का मौका मिलेगा, धनाता हुआ दिख रहा है, और अपने बिजनस पे आपको रिसर्च करने का मौका भी मिलेगा, उसके जो नुवैंसे होते हैं बिजनस के, उसको जानने का मौका मिलेगा, बिजनस में जैसे माने का स्ट्रक्शल चेंजेस करने के लिए बहुत अच्छा महीना है, भागे का साथ मिलेगा, क्योंकि मंगल जो है वो अंतमे महीने के भागेस्थान में ही चले जाएंगे 26 अगस को, ये भी अच्छा है, और इसके साथ ही भागे का वैसे भी इन दकेस, अगर आपका कोई काम अटक रहा था या पैसा अटक गया था, उसको पूर्ण करने के लिए भागे आपका साथ देगा, माइंड बहुत शाप रहेगा बिजनस को लेकर, बिजनस के आइडियाज को लेकर, और इसके साथ ही आपकी जो एनलाइजिंग स्किल्स होंगी बिजनस को लेकर, वो भी बहुत शाप रहेगी, तो महीना अच्छा है, इसको यूटिलाइज कीजेगा, शुबदा दिख रहेगे, इंकम इन्वेस्मेंट एक्स्पेंजिस, लावस्थान में आपके शुक्र बुद्ध हैं, जो दोनों ही शुबगरा हैं, पैसा कमाने के लिए, बनाने के लिए महीना बहुत अच्छा है, धनस्थान के स्वामी मंगल, अल्मूस्थ पूरे महीने धनस्थान को भी देखेंगे, लावस्थान को भी देखेंगे, अचानक से पैसे के प्राप्ती होगी, हाँ, जैसा मैंने शुरू में ही का था, बुद्ध वक्री होंगे, अब दीखे, पैसा कमाना, या फिर आपका काम बनना पैसों से समझेद अलग चीज़ होती है, कभी-कभी पेमेंट्स में डिले हो जाता है, जो लोग बिजनस करते हैं, उन पर ज़्यादा इसका अफेक्ट होता है, और उनको ज़्यादा पता भी होता हो, जॉब में यह है कि एक सर्टन टाइम है, कि हाँ, इस तारीक आपकी सैलरी क्रेडिट हो जाएगी, जब आप अपना बिजनस करते हैं, कभी-कभी पेमेंट्स अटकती है, कभी-कभी क्रेडिट पर सारा काम चलता है, तो यह हो सकता है कि आपकी पेमेंट्स अटक जाए या डिले हो जाए, लेकिन जो ऑपर्चूर्टी है धन कमाने की, वो इस महीने परयाप्त मातरा में बलकि अच्छी ही रहेगी, इन्वेस्पेंट की बात करें, शुरुवाती दस दिन ठीक है, लेकिन में भी आपके अफर्ट्स उतने अच्छे ना रहे हैं, इन्वेस्पेंट को लेकर, बीच के दस दिन ठीक है, यहाँ पर थोड़ा बहुता रिस्क भी ले सकते हैं, छोटे मोटे अमान्ट का, अंतिम दस दिन शान्त रही है, मैंने कि कुछ रिस्क नहीं देना, खर्चों की बात करें, मैंने शुरू में ही कहा था कि, बुद्वक्री हो जाएंगे, और वे स्थान के स्वामी है, वक्री होखर, और स्टॉंग होते हैं, और शुक्र के साथ बेटे हैं, जो लगने इशे हैं, यानि कि खर्चे तो होंगे, और बहुत बड़ी मात्राओं में होंगे, हो सकता है, इस महिने के शुरुवात में आपको लगेगी, इस महिने मेरा कोई खर्चा नहीं है बड़ा, आप देखेगा, आप में से कई लोग सोचेंगे, कि ठीक, इस महिने तो कोई बड़े खर्चे नहीं है, आप पैसा बचाएंगे, लेकिन वक्री ग्रह वही प्रभाव देता, आपको शुरू में तो लगेगा कि कुछ भी खर्चा नहीं है, जैसे ही बुद्ध पांस तरीकों वक्री होंगे, कि खर्चे बढ़ने शुरू हो जाएंगे, क्या क्या खर्चे होंगे, सेहत पर खर्चा होगा, आपके और आपके घर वालों पर, सूरे का प्रभाव यहाँ पर बुद्ध के साथ कुछ टाइम तक होगा, तो सरकारी कारों पर खर्चे होंगे, लीगल कारों पर बहुत खर्चे होंगे, अगर आपके घर में अल्रड़ी कोई सद्ध से थोड़ा सा बिमार चल रहा है, तो थोड़ी से उनकी देखरेख जादा होगी, यात्राएं बहुत होंगी, छोटी छोटी उन पर खर्चे होंगे, कई ऐसे खर्चे भी कर देंगे, आप जो थोड़ा सा स्ट्रेस में आकर कुछ खरीद देंगे, या फिर थोड़ा सा एक्साइटेड होके कुछ खरीद देंगे, उन चीजों पर बहुत खर्चा होगा, बच्चों पर बहुत खर्चा होने वाला है, कलते हैं love and relationship की तरफ, no contact situation, संभावना है, क्योंकि दो वक्री ग्रहों का प्रभाव होगा, पंचम परशनी वक्री हैं, बुद्ध देखेंगे, शुक्र के साथ मिलके देख रहे हैं, तो संभावना है, बस क्या है कि थोड़ा सा maturely आपको चीजों को handle करना पड़ेगा, इवन नई relationship की भी संभावना है, ठीकिन बस मैं यह कहूँगा, कि अगर बातें बढ़ रही हैं, आगे अगर लगर आए कि यहां, चीज़ें stable हो रही हैं, तो भले ही initiate करने की कोशिश मत कीज़ेगा, मलकि कमिट्मेंट वाली जो चीज़ है, जब भी कोई relationship में आने वाला होता तो usually पता चल जाता है, हाँ, एक दुसरे से बात करते हैं, थोड़ा सा wives match होती हैं, एक दुसरे को समझते हैं, तो इस महीने में कहूँगा, कि जल्दबाजी में आकर चीज़ों को start करने की कोशिश मत कीज़ेगा, अभी थोड़ा सा और time है, अगर आप उस process में है, तो और stability खारक होते हैं, अब पंचम में शनी हैं, जो वैसे भी अच्छे नहीं होते relationship के, के लिए, और वकरी भी हो गए हैं, और बुद्ध भी पांच को वकरी होकर पंचम को देखेंगे, और शुक्र महाराज महीने के अंतम, यानि कि 25 तारीक को नीच के हो जाएंगे, और केतु के साथ बैठ जाएंगे, यानि कि problem जाना शुरू हो जाएंगे 5 अगस से ही, और अगर कुंडली में अलरड़ी बहुत पूरे योग हैं, और अलरड़ी आप दोनों के बीच में problem चल रही है, तो जैसे ही शुक्र नीच के होंगे और खेतु के साथ बैठेंगे, दोनों ही शु अलरड़ा तारीक के बाद यहाँ पर आजाएंगे, और पंचम को देखेंगे, और शनी सूरे का समसब तक, ego clashes, एक दूसरे के को dislike करना, एक दूसरे की गलतिया निकालना, यह सब बहुत बढ़ने वाला है, विशेश परिक्शन, कोशिश आपको करने है, stability लाने की, अपने सामाने चलता हुआ relationship, easy नहीं रहेगा, दो वक्री ग्रहों का प्रभाव है, उपर से शुक्र भी जैसे मैंने कहा, नीच के हो जाएंगे, केतू के साथ बैटना, separation दिखाता है, at some level, जितना organize रख सकते हैं relationship को, जितना simplify कर सकते हैं relationship को, उतना अच्छा रहेगा, और एक दूस चलते हैं विवाहिक जीवन के तरफ, married life के तरफ, मिश्चित सा महीना है, सरबतम तो मंगल दोश बना हुआ है, क्योंकि मंगल आठवे में, जुलाई में ही आ गए थे, यह almost 26 अगस्तक रहेगा, तो थोड़ी अनिश्यत्ता ही जाती है, अच्छी चीज है कि गुरू के साथ हैं, जब मंगल बैठे हुए हैं, तो गुरू का मतलब थोड़ा सा protection, तो जहां पर भी लगता है कि अनिश्यत्ता आ रही है, तो किसी से guidance लेंगे, किसी ऐसे विक्ति को communication या conversation में involved करेंगे, जो आप दोनों को ही समझता है, आप दोनों ही जिनकी इज़त करते हैं, तो जो में रहेंगे, पूरे महीन मतलब कि 26 ताइक तक, और शुक्र जो विवाहिक जिवन के कारक हैं, वो वक्री बुद्ध के साथ रहेंगे, और शुक्र को वक्री शनी भी देखेंगे, तो सब्तमेश अश्टम में जो निश्यत्ता दिखाता है, शुक्र जो कारक हैं, वो वक्र बुद्ध के साथ वक्री शनी के प्रभाव में, यानि कि अगर प्रॉब्लम्स आ भी रही है ना, तो उनको ठीक करने का आवसर भी इस महीने थोड़ा सा कम मिलेगा, चीज़ें स्लो गती से आगे बढ़ेंगे और अनिशित्ता का भाव मेरिड लाइफ में बहुत जादा रहन बहुत आएंगे, एक दूसरे के विचार नहीं समझ पाएंगे, सबसे इंपॉर्टन चीज़ यह है, और ऐसा लग रहा है कि दोनों ही अलग डिरेक्शन में जाते हुए दिख रहे हैं, शनी का प्रभाव भी रहेगा सप्तमपर, और वक्री है वो, तो अब जिनकी दशा अ बहुत अच्छी चल रही है, हो सकता है, उनको थोड़ा सा मौका मिल जाए, चीजों को ठीक करने का, रिकवरी करने का, अदरवाइस, यह महीना क्योंकि वक्री प्रभाव इतना है, तो चीजें ठीक करने के अगर अफसर भी आते हैं, तो उसका भुना नहीं पाएंगे, उस जाकर थोड़ी स्थेता आ सकती है, अदरवाइस, महीना अंसर्टेनिटी भरा है, विशेश प्रेडिक्शन, रिलाक्स रहिएगा, ज्यादा रियक्टिव नहीं रहना, आपको अपनी सीमा पता होनी चाहिए, कहां तक बोलना है, कहां नहीं बोलना, कुछ अच्छे मोमेंट चाहते हैं, तो उनको होल्ड करना है, और जैसमान नहीं का हीलिंग के लिए, चीज़ों को ठीक करने के लिए, महीना बहुत स्टेश्च नहीं है, लेकिन अगर कुछ भी ऐसे मौके आते हैं, या किसी के थूँ आते हैं, बच्चे हैं अगर आपके तो उनके थूँ अगर पिताने का, घर के बड़ों के कारण बिलता है, तो उस मुमेंट को उस अच्छे समय को और बढ़ाईएगा, तो अंसर्टिनिटी भरा महीना आवश्य दिख रहा है, स्टूडेंस की तरफ चलते हैं, जहां तक स्टूडेंस की बात है, एक्जाम से शुरू करेंगे, शुरू आती दस जिन अच्छे हैं, बीच के दस जिन भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन थोड़ा सा ओवर कॉंट्विरेंस, अंतिम दस जिन, हाँ, यहां पर थोड़ी सी थोड स्टूडेंस का होता है, और बुद्ध भी वक्री हो जाएंगे, तो दो वक्री ग्रहों का प्रभाव एक अनिश्यत्ता क्रियेट करता है, और चीजों को डिले करता है, व्यक्ति अपने आपको लेकर थोड़ा सा अंडर कॉंट्विरेंट हो जाता है, तो इस महीने मानसिक रूप से कष्ट जाधा रहेंगे, और अपने सेल्फ कॉंट्विडेंस को लेकर ही प्रॉब्लम जाधा आपको दिख रहे हैं, और बुद्ध का वक्री होना, जो स्टूरेंट के कारक हैं, इसलिए इंपोर्टेंस बहुत दी जाती है, जब स्टूरेंस के बात करते हैं, तो माइन को प्यूरिफाय रखेगा, एडिक्शन से और डिस्ट्रेक्शन से दूर रहने की कोशिश कीजेगा, मैं जानता हूँ कहना आसान होता है, लेकिन करना बहुत मुश्किल होता है, स्पेशली स्टूरेंस की एज में, दूसरा कोई हॉबी पर ध्यान दीजेगा, जिससे सेहत की बात करते हैं, जहां तक सेहत की बात है, मैं एक चीज कहूंगा कि थोड़ा सा केरफूल रहने के वशकता है, क्यों क्योंकि लगनेश शुक्र बुद्ध के साथ होंगे, जो खुद बारवे घर के स्वामी है, वक्री हो जाएंगे, और सेहत के लिए बुद्ध बहु आखों के प्रॉब्लम, दातों की प्रॉब्लम, डेंटिस के चक्कर लग सकते हैं आपके, हर्मोनल इशूस बहुत तंग करेंगे, स्किन डिसॉडर्स बहुत तंग करेंगे, नींद धंग से नहीं आएगी, और एंग्जाइटी के प्रॉब्लम बहुत रहेगे, ये कश्ट हर्मोनल डिसॉडर्स, पेट के रोग, बॉडी में गर्मी जादा होना, गले के रोग बहुत तंग करेंगे, इंफेक्शन्स बहुत तंग करेंगे, जो अंतिम दस दिन है, यहाँ पर बीपी की प्रॉब्लम, जिनको कोई भी कार्डियोलोजी से जुड़ा कोई प्रॉब्ल और चंदन की अगर्वत्ती का दान करना है, अपने घर में माता को, दुर्गा माता को खीर का भोग लगाना है, लक्ष्मी चलीसा, दुर्गा चलीसा का दो बार पाठ करना है, और चार घी के दियर पन करना है, जो दान है यानिकी माला और अगर्वत्ती यह मंदिर में करके आ जाईएगा, बाकि अपने घर में कर सकते हैं, जो लोग कहते हैं हम विदेश में हैं, आप किसी के थूँ इचीज करवा सकते हैं, अगर आपका कोई लेटिव घर इंडिया में है, यूजरी बाहर अगर कई ऐसे देश जापे मंदिर होते हैं, अगर ऐसी जगापे जापे बिल्कुल मंदिर नहीं है, तो आप इंडिया में किसी जे थूँ ये करवा सकते हैं, आशा करता हूँ वीडियो का माएगा चैनल पे नहे हैं, सब्स्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, मिलता हूँ अगली वी द врड़ी हैं, बरह रड़ीं, वी जो कीजिए ठवजयो का उट जीकिए, चल्वार झापे जैंग हैं, सब्स्यर के जैंगे हैं किजए, बर्दल हैं, सब्स्मै्णूशघस किजए, नहीं किजए्यों कि लीडियों कि बमालीह कि अज्ल दिए अजbulDeखाय, नहीं किजए हैं,